Hello everyone, welcome to nitaahirrecipe. आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान और बहुत ही यम्मी रेसिपी लेकर आई हूँ, ज्वार और मकई के आटे का ढोकला। तो मैंने यहाँ दो कप ज्वार ले ली है, सॉरी ज्वार का आटा ले लिया है और दो कप ले लिया है मकई का आटा। एक चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच हल्दी पाउडर डालकर अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप खट्टी छाछ और चार से पाँच कप डालेंगे पानी, क्योंकि हमने इसमें ज्वार का आटा ले लिया है तो ज्वार का आटा जो है पानी बहुत ही एब्जॉर्ब करता है, तो पानी ज़रूरत हो उतना डालें और एक कप छाछ या दही डालें, अच्छे से मिला देंगे। तो बस यहाँ हमारा ढोकला का बैटर बनके तैयार है, हमने अच्छे से मिला दिया है। अब हम उसको पाँच घंटे के लिए ढककर ऐसे ही छोड़ देंगे। तो ढक्कन को बंद कर देंगे। पाँच से छः घंटे के बाद हमने देखा तो हमारा जो बैटर है ढोकला बनाने का वो बिल्कुल तैयार है, थोड़ा सा नरम भी हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन। हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन को हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। तो मैंने यहाँ ले लिया है दो इंच अदरक के टुकड़े, चार से पाँच हरी मिर्ची और दस से पंद्रह ले ली है लहसुन की कली। बारीक क्रश करके ढोकला के बैटर में डाल देंगे। बैटर में हमें और कुछ मसाले नहीं डालना है, बस अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची ही डालेंगे। तो जो हमने क्रश किया है वो बैटर में डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। ये ढोकला खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है और गले में तो बिल्कुल अटकता नहीं है। जैसे हम इंस्टेंट ढोकला बनाते हैं तो वो गले में अटकता है, लेकिन ये हमने पाँच घंटे के लिए फॉर्मेट होने के लिए रख दिया था। ये ढोकला बहुत ही इजी और आसान है और खाने में बहुत ही अच्छे होते हैं। तो बस यहाँ मैंने एक प्लेट में आए उतना बैटर अलग से निकाल लिया है। और जो हम ढोकला बनाने वाले हैं इस प्लेट को हम एक चम्मच तेल डालकर ग्रीस कर लेंगे। इसको हम साइड में रख देंगे और बैटर में आधी चम्मच जितना डाल देंगे सोडा और एक चम्मच डाल देंगे तेल। तेल डालने से हमारे जो ढोकला है बहुत ही Soft बनता है। अच्छे से मिला देंगे और बैटर को प्लेट में डाल देंगे। ढोकला बनाने के लिए पानी मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया है। पानी हमारा अच्छा सा गर्म भी हो चुका है। प्लेट के ऊपर थोड़ा सा ऐसे मिर्च पाउडर छिड़क देंगे और प्लेट को लेकर स्टीम होने के लिए रख देंगे। तो बस यहाँ हमारा पानी जो है वो गर्म हो चुका है। सावधानी से प्लेट को ऐसे रख देंगे और ढक्कन को बंद कर देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे पंद्रह मिनट तक पकाएंगे। तो बस यहाँ पंद्रह मिनट हो चुकी है। हमारे ढोकला जो है अच्छे से पके कि नहीं इसको हम चेक करने के लिए यहाँ एक नाइफ़ लेंगे और नाइफ़ की मदद से हम उसको चेक करेंगे। तो एक बार ऐसे करेंगे तो जो चिपकेगा तो ढोकला हमारा अच्छा सा पका नहीं है, अगर नहीं चिपकेगा तो ढोकला जो है अच्छे से पक चुका है। तो बस यहाँ हमारा ढोकला बन चुका है और उसको पूरी तरह से ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद हम उसको कट करेंगे अपने पसंद के अनुसार।
छोटे टुकड़े पसंद है तो छोटे करें, बड़े पसंद है तो बड़े करें। तो बस यहाँ हमारा एकदम यम्मी वाला ढोकला बनके तैयार है। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और लहसुन की चटनी के साथ परोसेंगे, ऊपर थोड़ा सा ऐसे मूंगफली का तेल डाल देंगे। तो बस आज की वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें।